हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम पिछले तीन महीने का करंट अफेयर कवर करेंगे। सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं और यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। लास्ट में दो क्वेश्चन भी पूछे मैंने आप सभी लोगों से, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। किसे हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, स्वामीनाथन जानकीरमन को हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, मिजोरम में। मिजोरम राज्य में हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की हॉकी टीम ने हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैम्पियनशिप 2023 जीती है? किस राज्य की हॉकी टीम ने जीता है? मध्य प्रदेश की राज्य मध्य प्रदेश राज्य की हॉकी टीम ने हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैम्पियनशिप 2023 जीती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, 22 मई को मनाया जाता है प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टेनिस खिलाड़ी ने Italian Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? इसमें से आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, डेनिल मेदवेदेव ने जीता है Italian Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, वियना। यह रहने के हिसाब से सबसे अच्छा शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य स्तर पर योग सत्र के लिए सबसे अधिक लोगों के एकत्र होने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किस शहर में बना? किस शहर में बना है? गुजरात के सूरत, गुजरात के सूरत शहर में बना है। राज्य स्तर पर योग सत्र के लिए सबसे अधिक लोगों के एकत्र होने का Guinness world record. Next question है, ओशन रिंग ऑफ योगा का आयोजन किसके द्वारा किया गया? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, इंडियन नेवी के द्वारा ओशन रिंग ऑफ योगा का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी कांग्रेस के संयुक्त सत्र को दो बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री कौन बने हैं? कौन है वर्तमान में भारत देश के प्रधानमंत्री? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, नरेंद्र मोदी। अमेरिकी कांग्रेस के संयुक्त सत्र को दो बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nehru memorial museum museum and library society का नाम बदल करके क्या रखा गया है?
आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, PM memorial museum and library society कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर कौन बने हैं? बताइए आंसर क्या हो सकता है इसमें से? आंसर बी वाला है ना, क्रिस्टियानो रोनाल्डो है 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर रोनाल्डो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में पुलिस के लिए अरुण पोल ऐप नामक ऐप लॉन्च किया गया है? नाम से आप समझ गए होंगे या किस राज्य के पुलिस के लिए लॉन्च किया गया है? अरुणाचल प्रदेश के लिए, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के लिए, यहाँ की पुलिस के लिए अरुण पोल ऐप लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे बीएसएफ के महानिदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया है? बताइए आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन बी वाला, नितिन अग्रवाल को बीएसएफ के महानिदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरुन इंडिया के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान लिस्टेड प्राइवेट कंपनी कौन सी है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, रिलायंस इंडस्ट्रीज है हुरुन इंडिया के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान listed private company. Next question है, एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज खिलाड़ी कौन है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, भवानी देवी हैं एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज खिलाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत के किस खिलाड़ी ने शॉटपुट में राष्ट्रीय व एशियाई रिकॉर्ड तोड़ दिया है? किसने तोड़ा है? आंसर का ऑप्शन सी वाला, तजिंदर पाल सिंह तूर ने तोड़ा है शॉटपुट में राष्ट्रीय व एशियाई रिकॉर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत ने किस देश को स्वदेश निर्मित मिसाइल कार्वेट आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है? किसे यह उपहार में दिया है? वियतनाम को, आईएनएस कृपाण। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय खेलों के थर्टी सेवेंथ संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, गोवा में किया जाएगा थर्टी सेवेंथ संस्करण का आयोजन राष्ट्रीय खेलों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, पेटेरी ओर्पो को चुना गया है फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में, पेटेरी ओर्पो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्वैश विश्व कप 2023 का टाइटल किस देश ने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, मिश्र ने जीता है स्क्वैश विश्व कप 2023 का टाइटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, रवि सिन्हा को रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका ऑप्शन सी वाला, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लेखक को प्रतिष्ठित जर्मन पीस प्राइज से सम्मानित किया गया है?
आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, सलमान रुश्दी को। ये लेखक है जिन्हें प्रतिष्ठित जर्मन पीस प्राइज से सम्मानित किया गया है, सलमान रुश्दी को। इनसे जुड़ी हुई पुस्तक से भी क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला कबड्डी लीग का उद्घाटन किस शहर में किया गया? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, दुबई में किया गया है भारत की पहली महिला कबड्डी लीग का उद्घाटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिक्षा कार्य समूह की बैठक किस शहर में आयोजित की जाएगी? कहाँ की जाएगी? पुणे में की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर के बाद किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा लिथियम का भंडार मिला है? यह मिला है राजस्थान में। पहले मिला था जम्मू कश्मीर में, उसके बाद मिला है राजस्थान में लिथियम का भंडार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 मई 2023 को राष्ट्रपति भवन में आयोजित रक्षा अलंकरण समारोह में कितने लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, 8 लोगों को सम्मानित किया गया है कीर्ति चक्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना, भारतीय सेना किस देश में एक्सरसाइज खान क्वेस्ट 2023 में भाग ले रहा है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, मंगोलिया में। भारतीय सेना किस देश में? मंगोलिया देश में एक्सरसाइज खान क्वेस्ट 2023 में भाग ले रहा है। नेक्स्ट है, पनामा में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, सुमित सेठ को नियुक्त किया गया है। Next question, Indonesia badminton open में ओपन के डबल्स का खिताब किस जोड़ी ने जीता है? इंडोनेशिया बैडमिंटन ओपन के डबल्स का खिताब जीता है सात्विक और चिराग ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरखपुर स्थित गीता प्रेस के 100 साल पूरे होने पर इसे किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इसे गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस टीम को हराकर इंटरकॉन्टिनेंटल कप का टाइटल जीता है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, लेबनान को हराकर जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आउटर रीच कार्यक्रम जूली लद्दाख का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, भारतीय नौसेना के द्वारा किया जा रहा है जूली लद्दाख का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो दिवसीय साइंस ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? यह मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया जा रहा है दो दिवसीय साइंस ट्वेंटी सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन में लंदन में सेंट्रल बैंकिंग द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया? किसे दिया गया? आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को इट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को सम्मानित किया गया है इट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल विंड डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है?
आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, 15 जून को ग्लोबल विंड डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, राजस्थान में किया गया है सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन का उद्घाटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्वैश विश्व कप 2023 का आयोजन भारत के किस शहर में किया जा रहा है? भारत के चेन्नई में इसका आयोजन किया जा रहा है स्क्वैश विश्व कप 2023 का। नेक्स्ट है, फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का टाइटल किस टीम ने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, उरुग्वे ने जीता है फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का टाइटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने आपदा प्रबंधन के लिए आठ आठ हजार करोड़ रुपए से अधिक की योजनाओं की घोषणा की है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, अमित शाह। ये केंद्रीय मंत्री हैं, इन्होंने आपदा प्रबंधन के लिए आठ हजार करोड़ रुपए से अधिक की योजनाओं की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य राज्य के पद्म अवार्ड विजेताओं के लिए मासिक पेंशन की घोषणा की है? किस राज्य सरकार ने? हरियाणा राज्य सरकार ने, जिसे भी पद्म अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा उनको मासिक पेंशन देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रक्तदाता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है चौदह जून को, विश्व रक्तदाता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स की ग्लोबल 2000 टॉप कंपनियों की लिस्ट में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का कौन सा स्थान है? 2000 टॉप कंपनियों में से रिलायंस इंडस्ट्री आती है फोर्टी फिफ्थ नंबर पर, ठीक है, पैंतालीसवें नंबर पर है। देखिए 2000 टॉप कंपनियों में से पैंतालीसवें नंबर पर है और भारत देश में टॉप पर। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री ने पहले नेशनल ट्रेनिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन कहाँ किया है? इसका उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में। प्रधानमंत्री ने पहले नेशनल ट्रेनिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एशिया कप 2023 हाइब्रिड मॉडल में किन दो देशों में आयोजित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी वाला, श्रीलंका और पाकिस्तान। श्रीलंका और पाकिस्तान में Asia cup 2023 hybrid model hybrid model में इसको दो देशों में आयोजित किया जाएगा, है ना। एशिया कप 2023 में जो होने वाला है ना, ये दो देशों में आयोजित होगा, श्रीलंका और पाकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया में अपनी पहली सड़क सुरक्षा परियोजना की शुरुआत किस शहर में की है? इसकी शुरुआत की है ढाका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिजर्व बैंक का उप कार्यालय किस राज्य में खुला है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी वाला, नागालैंड में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी आईसीसी खिताब जीतने वाली दुनिया की पहली टीम कौन सी बनी है? बताइए। आंसर ऑप्शन डी वाला, ऑस्ट्रेलिया। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभी आईसीसी खिताब जीतने वाली दुनिया की पहली टीम बनी है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, भारत टीम ने जीता है महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? 2023 में किसने जीता है बताइए। Very important question, grand slam से तो क्वेश्चंस आते ही हैं एग्जाम में। बताइए आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी वाला, नोवाक जोकोविच ने जीता है फ्रेंच ओपन पुरुष एकल का खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसे हाल ही में इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के अध्यक्ष के रूप में चुना है? बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना है? पीटर एल्बर्स को चुना गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड पेजेंट 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? इसका आयोजन किया जाएगा हमारे भारत देश में, मिस वर्ल्ड पेजेंट 2023 का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन को किस देश द्वारा नाम दिया गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। इसके ऊपर हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, कौन-कौन से साइक्लोन को कौन-कौन से देश के द्वारा नाम दिया गया है। साथ में यह भी बताएंगे कि कहाँ पर इसका सबसे ज़्यादा असर देखने के लिए मिला था। ठीक है, चलिए आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, बांग्लादेश ने इसका नाम दिया है बिपरजॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला Bharat France UAE maritime exercise का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इसका आयोजन किया जा रहा है ओमान की खाड़ी में, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस रेलवे जोन ने शहीदों के नाम पर ट्रेनों के इंजनों का नामांकन किया है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, उत्तर रेलवे जोन ने शहीदों के नाम पर ट्रेनों के इंजनों का नामांकन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2023 का खिताब किसने जीता है बताइए। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता है आईपीएल 2023 का खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारत की ओर से सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी के नाम है बताइए। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, विराट कोहली के नाम पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international shooting sports federation junior world cup की मेडल लिस्ट में भारत के स्थान पर है, भारत देश रहा है इस पे पहले स्थान पर। देखिए international, international shooting sport federation junior world cup की मेडल लिस्ट में। चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत ने हाल ही में उड़ीसा तट से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया है उड़ीसा तट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए एयर प्यूरीफायर वाली बसें लॉन्च की है? किस राज्य सरकार ने? पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने एयर प्यूरीफायर वाली बसें लॉन्च की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर किस देश में स्थापित किया जाएगा? बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर भारत में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के किस एयरपोर्ट पर यात्री बिना ऐप डाउनलोड किए डीजी यात्रा का उपयोग कर सकते हैं? किस एयरपोर्ट पर? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसे पश्चिम बंगाल के राज्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है?
आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, राजीव सिन्हा को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है हाल ही में? बताइए। अमित अग्रवाल को, है ना, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमित अग्रवाल को हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों का सम्मेलन जो है यह भारत के वाराणसी में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व महासागर दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है आठ जून को, विश्व महासागर दिवस। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? वह पहला राज्य है केरल, अपनी खुद की इंटरनेट सेवा को शुरू करने वाला। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना शुरू करने की घोषणा की है? योजनाओं से जुड़े हुए क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आते हैं, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाती भी हूँ और उस टॉपिक से और उस वीडियो से भी जुड़े हुए क्वेश्चन 2022 के बहुत सारे एग्जाम्स में देखने के लिए मिले थे, इसलिए आप जितने भी हम वीडियोस अपलोड करते हैं उनको आप लास्ट तक पूरा देखा करो, है ना। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना शुरू करने की घोषणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है सात जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रपति मुर्मू को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इन्हें हाल ही में सूरीनाम देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडर ट्वेंटी एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? किसने जीता है? सिद्धार्थ चौधरी ने जीता है, याद रखिएगा। Under twenty Asian athletics championship में भारत के लिए स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में किसे किसने पदभार ग्रहण किया है? विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में कौन किसने पदभार ग्रहण किया है? अजय बंगा ने, है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस रेसलर ने U W W ranking series में गोल्ड मेडल जीता है? किसने जीता है? मनीषा ने जीता है, याद रखिएगा। भारतीय रेसलर हैं, इन्होंने U W W ranking series में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है पाँच जून को, विश्व पर्यावरण दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, मृत्युंजय महापात्र को चुना गया है विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना का स्थापना दिवस कब मनाया जा रहा है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, दो जून को तेलंगाना का स्थापना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, विद्युत बिहारी स्वैन को नियुक्त किया गया है संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के सदस्य के रूप में विद्युत बिहारी स्वैन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी वाला, सेलेस्ते साउलो को नियुक्त किया गया है विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव के रूप में, सेलेस्ते साउलो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने हाल ही में air officer in charge administration का पदभार ग्रहण किया है? किसने किया है? राजेश कुमार आनंद ने। देखिए एक और बार कवर करते हैं, किसने हाल ही में air officer in charge administration का पदभार ग्रहण किया है? राजेश कुमार आनंद ने। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस टीम को हराकर पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब जीता है? भारत ने पाकिस्तान को हराकर के पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किसे केंद्र सरकार ने किसे यूको बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? किसे नियुक्त किया है? अश्वनी कुमार को, याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने हाल ही में यूको बैंक का एमडी और सीईओ अश्वनी कुमार को नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के राष्ट्रीय परीक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? गाजियाबाद में किया गया है भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के राष्ट्रीय परीक्षण केंद्र का उद्घाटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदल करके लिटिल इंडिया किया गया है? कहाँ के पार्क का नाम बदला गया है? ऑस्ट्रेलिया के। ऑस्ट्रेलिया का है हैरिस पार्क, उसका नाम अब हो जाएगा लिटिल इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने हाल ही में चक्रवात से प्रभावित किस देश में राहत और बचाव के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, म्यांमार देश में राहत बचाव के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान champion of order of Fiji से सम्मानित किया गया है? किस देश का यह सर्वोच्च सम्मान है? फिजी का यह सर्वोच्च सम्मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच अल मोहद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया है? भारत और सऊदी अरब के बीच में नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया। किस नाम से? अल मोहद अल हिंदी 2023। नेक्स्ट है, किस राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन योजना का 100% कवरेज हासिल किया है? किस राज्य ने? तेलंगाना राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन योजना का 100% कवरेज हासिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने टाइफून लॉन्च किया है जो कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, तुर्की। तुर्की देश की कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका नाम है टाइफून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किरण रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी वाला, अर्जुन राम मेघवाल को नियुक्त किया है। ठीक है, किरण रिजिजू के स्थान पर अब भारत देश के नए कानून मंत्री कौन होंगे?
अर्जुन राम मेघवाल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में सिद्धारमैया किस दक्षिणी भारत के बाईसवें मुख्यमंत्री बने हैं? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, कर्नाटक राज्य के यह बाईसवें मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसे ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, लिंडा याकारिनो को ट्विटर के नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैशन ब्रांड गुची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? कौन बनी है? आलिया भट्ट बनी है गुची की पहली Indian global brand ambassador. Next question है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता है? आंसर ऑप्शन बी वाला, लियोनेल मेसी ने जीता है Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम Index 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? देखिए 180 में से भारत देश आया है 161 पोजीशन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? बैंक ऑफ इंडिया के नए सीईओ और एमडी बने हैं रजनीश कर्नाटक, रजनीश कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियन खिलाड़ी कौन बने हैं? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, डिंग लिरेन बने हैं चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियनशिप चैंपियन खिलाड़ी। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, पंकज सिंह बने हैं साइकिल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? आप इसका आंसर बताइए। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, राजकुमार राव। फिल्मफेयर अवार्ड्स 2023 में इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट है, किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया है? केरल राज्य में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने रिकॉर्ड तेरहवीं बार बैडमिंटन सुदीरमन कप 2023 का खिताब जीता है? चीन देश ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रेस ने रूस यूक्रेन युद्ध की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2023 जीता है? न्यूयॉर्क टाइम्स ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस स्टार खिलाड़ी ने दोहा डायमंड लीग 2023 का खिताब अपने नाम किया है? नीरज चोपड़ा ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीर्थ यात्रियों को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा प्रदान करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश राज्य है। शिवराज सिंह सरकार ने यह किया है, तीर्थ यात्रियों को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा प्रदान की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई द्वारा किसे हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का किट स्पॉन्सर घोषित किया है? किसे किया है? एडिडास को। बीसीसीआई द्वारा हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर कौन बना है? एडिडास।
नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में हाल ही में सबसे बड़े स्काई वॉक पुल का उद्घाटन किया गया? बताइए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर होगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु राज्य में हाल ही में सबसे बड़ा, भारत देश का सबसे बड़ा स्काई वॉक पुल का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जगह पर अवस्थित हुसैन सागर झील के किनारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने रुपए के नोटों की वापसी की घोषणा की है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, 2000 रुपए के नोटों की वापसी की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना शुरू की गई? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने हाल ही में सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला है? साजू बालकृष्णन ने संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल भारतीय नाट्य परिषद का अध्यक्ष किसे चुना गया? आंसर ऑप्शन सी वाला, प्रशांत दामले को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई है? यह मिली है मिजोरम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बंदरगाह को सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? कोचिन बंदरगाह को सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सिस बैंक ने किसे गैर गैर कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, एन एस विश्वनाथन को। एक्सिस बैंक ने एन एस विश्वनाथन को गैर कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने हाल ही में तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है? हरियाणा ने जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग के चेयरमैन कौन बने हैं? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, मनोज सोनी बने हैं संघ लोक सेवा आयोग के चेयरमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन दे, दो देशों के बीच में संयुक्त संयुक्त अभ्यास समुद्र शक्ति का चौथा संस्करण आयोजित किया गया? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, भारत और इंडोनेशिया के बीच में समुद्र शक्ति का चौथा संस्करण आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गीता कार्मिकुला बीमा योजना शुरू की है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, तेलंगाना राज्य सरकार ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि के सिक्सटी टू नए उपग्रहों की खोज की गई है। अब बताइए इसके पास कुल कितने उपग्रह हैं? ठीक है, नए सिक्सटी टू उपग्रहों की खोज की गई है। वैसे ये जो खोज है ना ये बढ़ती रहेगी। तो देखिए अभी हाल ही में तो वन फोर्टी फाइव उपग्रह हैं, लेकिन आने वाले फ्यूचर में ये संख्या बढ़ सकती है। वन फोर्टी फाइव उपग्रह है अब शनि के पास। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश में सीतवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया है? भारत देश ने म्यांमार में सीतवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 मई 2023 को परिवार और जनसांख्यिकी परिवर्तन थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? इस थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ मोनलम चेनमो उत्सव आयोजित किया गया? मोनलम चेनमो उत्सव लेह में आयोजित किया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, किस शहर में पुलिस ने हाल ही में स्टे इन योर लेन अभियान शुरू किया है? यह शुरू किया गया है शारजाह में, शारजाह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान का शुभारंभ किया गया? किसके द्वारा? स्मृति ईरानी के द्वारा। ये कौन है? केंद्रीय मंत्री हैं स्मृति ईरानी, इनके द्वारा पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान का शुभारंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलने का अधिकार को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? पंजाब राज्य है, चलने का अधिकार लागू करने वाला। नेक्स्ट है, पर्यटन स्थलों का पर्यटन स्थलों पर स्वच्छता बरकरार रखने के लिए किस राज्य की पुलिस ऑपरेशन मर्यादा नामक एक विशेष अभियान चला रही है? उत्तराखंड की पुलिस चला रही है ऑपरेशन मर्यादा, स्वच्छता बरकरार रखने के लिए। नेक्स्ट है, बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान मोचा को किस देश द्वारा यह नाम दिया गया है? यह यमन के द्वारा नाम दिया गया है। देखिए, बहुत सारे देश मिलकर ना एक लिस्ट तैयार करते हैं जिसमें किसी तूफान के बहुत सारे नाम वो देने की कोशिश करते हैं, तो उसमें से किसी एक नाम को सिलेक्ट किया जाता है। बस उसी से जुड़ा हुआ यह सवाल है कि बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवाती तूफान उठा था जिसको मोचा नाम किस देश ने दिया? यमन देश ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने हाल ही में आईसीसी के ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ली है? मास्टर कार्ड ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 22 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया है? या हमारे ग्रह में निवेश करें, इस थीम के साथ 22 अप्रैल को पृथ्वी विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? योगी आदित्यनाथ को सम्मानित किया गया है भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 किसने जीता है? उड़ीसा ने जीता है फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023। नेक्स्ट है, नाटो द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा साइबर सुरक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड 2023 कहाँ आयोजित किया गया? इसे आयोजित किया गया है तेलिन एस्टोनिया में, है ना, तेलिन एस्टोनिया में नाटो द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा साइबर सुरक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड 2023 आयोजित किया गया। याद रखिएगा, तेलिन एस्टोनिया में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कॉप इंडिया 2023 वायु अभ्यास में किन देशों ने भाग लिया है? इसमें भारत और अमेरिका ने भाग लिया है कॉप इंडिया 2023 वायु अभ्यास में। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। 135 क्वेश्चंस मैंने कवर करवाए हैं और आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आएंगे 100%। लास्ट में दो क्वेश्चन भी पूछे हैं मैंने जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका आंसर अभी आप कमेंट करके बताइए। आंसर नहीं पता है कोई बात नहीं, आप सर्च करके बताइए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता?
2022 का सवाल पूछा है आपसे। और अगला सवाल है सिक्सटी एट राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में film Tanhaji the unseen warrior के के लिए किस अभिनेता को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया? दो क्वेश्चन है आपके पास, इनका आंसर क्या होगा आपको कमेंट करना है। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आई होप यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। और अगर आपको वीडियो पसंद भी आती है तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच और हमारे इस चैनल पर जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों को बहुत सारा थैंक यू.